हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? तो आज अपन पढ़ेंगे इंग्लिश का first chapter that is noun. तो नाउन पढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ पार्ट्स ऑफ स्पीच। अब आप बोलोगे सर स्पीच क्या होती है, तभी तो अपन बोलेंगे उसके पार्ट्स क्या है वो जानेंगे। तो अब आप बोलोगे सर ये जो भाषण देते रहते हैं स्टेज में चढ़ करके, क्या वो स्पीच होती है? अरे भैया वो पूरा लंबा चौड़ा जो है उसको तो स्पीच बोलते ही हैं, बट अपन स्पीच किस चीज को बोलते हैं? कोई भी सेंटेंस, कोई भी आपने अपनी भावनाएं व्यक्त करी तो वो भावना व्यक्त करने के लिए आपने जो भी स्टेटमेंट बोला हो, चाहे वो छोटा हो बड़ा हो कैसा भी हो, आपने बोला my name is Saurabh Agarwal, तो ये भी एक स्पीच हो गई। Are you getting my point? कोई भी सेंटेंस, कोई भी ऐसा सेंटेंस जो आप अपनी भावना व्यक्त कर रहे हो या किसी की बता रहे हो, उसको अपन बोलते हैं स्पीच। अब स्पीच के पार्ट्स, तो जैसे आपने कुछ चीज बोला, आपने अपनी भावनाएं व्यक्त करी, अब उसमें एक वर्ड तो होता नहीं है, उसमें बहुत सारी चीजें होती हैं। जैसे मैं, मैंने बोला my name is Saurabh Agarwal, तो माई एक अलग हो गया, नेम इज अलग हो गया, सौरभ अग्रवाल। तो ये सब जो है छोटे छोटे, इनको बोलते हैं parts, parts of speech, speech के ही पार्ट्स। सेम वैसे ही जैसे कि मान लो एक गाड़ी है, तो गाड़ी के पार्ट्स होते हैं ना, अपन बोलते हैं स्पेयर पार्ट्स मिलेंगे कि नहीं, अरे भैया ऐसी गाड़ी खरीदो जिसके स्पेयर पार्ट्स मिल जाए। इसका मतलब क्या कि भैया जैसे गाड़ी है, गाड़ी के स्पेयर पार्ट्स क्या हो गए, टायर अलग हो गया, चेन अलग हो गई, इंजन अलग हो गया, ठीक है, हॉर्न अलग हो गया, इस टाइप से हेडलाइट अलग हो गई, ये सारे पार्ट्स हो गए किसके, एक बाइक के। वैसे ही पार्ट्स ऑफ स्पीच मतलब जब भी आप कुछ बोलते हो, जब भी आप कोई स्टेटमेंट बोल रहे हो, कोई आपका स्टेटमेंट है, सेंटेंस है, तो वो जिस जिस चीजों से मिल करके बना है वो हो जाएंगे आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच। ठीक है, तो पार्ट्स ऑफ स्पीच आपके कौन कौन से हैं? Noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction and interjection. ये सारे अपने सिलेबस में है और ये सारे अपन को पढ़ना है। तो ये आपके अलग-अलग चैप्टर्स के वाइज मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो सबसे पहले अपन क्या चालू करेंगे बच्चा लोग, अपन सबसे पहले चालू करेंगे नाउन। ठीक है, नाउन पढ़ना चालू करेंगे। पहले नाउन क्यों पढ़ते हैं, क्या-क्या टाइप्स है, सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, क्वेश्चंस करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, उसके बाद दूसरे चैप्टर में चलेंगे प्रोनाउन, फिर उसके बाद वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब, ऐसे अपन आगे पूरा चैप्टर्स को कंप्लीट करेंगे। बहुत जल्दी जल्दी कंप्लीट करेंगे, कोई टाइम वेस्ट नहीं, जितना आपको जरूरत है एग्जाम के लिए स्पेसिफिकली वो सारी चीजें अपन पढ़ेंगे। तो चलो सबसे पहले होता है नाउन। नाउन मतलब संज्ञा, हिंदी में बोलते हैं संज्ञा। अब देखो पहले तो मैं आपको ये डेफिनेशन बता दूं जो लिखी रहती है हर बुक में, जो आपको भी याद रहती है। A noun is a part of speech. आप क्या बोलोगे? A noun is a part of speech. Speech की एक पार्ट है, वो तो मैंने आपको बताया ही, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, conjunction, preposition, ये सारी की सारी चीजें क्या है आपकी स्पीच की पार्ट्स हैं। चलो दैट, अब ये क्या करता है नाउन? भैया नाउन तो पार्ट है एक स्पीच का, लेकिन अभी क्या करता है, ये आइडेंटिफाई करता है किसी पर्सन, प्लेस, एनिमल, थिंग और एन आइडिया। मतलब मैं अगर आपको सीधी सीधी बात बताऊं तो ब्रह्मा जी ने जो भी चीज बनाई है इस दुनिया में, उन सभी का नाम को अपन बोलेंगे नाउन।
नाउन क्या करता है? आइडेंटिफाई करता है, नाम बताता है, ठीक है। तो नाउन नाम, ऐसे याद रखना, नाउन नाम मतलब अगर कोई भी चीज किसी भी चीज का नाम बता रहा है तो then it will be noun. Clear? कितनी सिंपल है, कुछ रटने की जरूरत पड़ी ना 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 ना, कुछ नहीं जरूरत रटना पड़ेगा आपको, समझो, फील लो, और मैं आपको हर एक एक चीज ऐसे एकदम सिंपल तरीके से फील कराऊंगा। Are you getting my point? चलो, तो नाउन, नाउन मतलब नाम, ठीक है, किसी भी चीज का नाम हो, the name of anything in this universe, चाहे वो एनिमल, प्लेस बता रहा हो, आपने थिंग बता रहे हो, कोई वस्तु का नाम बता रहे हो, किसी आइडिया का नाम बता रहे हो, सारी की सारी चीजें आपकी आएंगी नाउन के अंदर, ठीक है। देखो जैसे सॉल्युबल साइंस, हाँ सर आपके चैनल का नाम है सॉल्युबल साइंस, तो नाम है, तो yes soluble science is a noun. Saurabh Agarwal मेरा नाम है, ठीक है, आपके टीचर का नाम है, तो Saurabh Agarwal is also a noun. Raipur जगह का नाम है, छत्तीसगढ़ का जगह है रायपुर, तो रायपुर एक जगह का नाम है, नाम है, तो it is a noun. Dream, सपना को अपन अब जब सोते हो तो आपको कुछ थॉट्स आते हैं ना, कुछ स्टोरीज टाइप की, तो उसको अपन ने नाम दे दिया क्या कि ड्रीम, भाई तुमको ड्रीम आया था, है कि नहीं? तो ड्रीम नाम है, अभी किसी चीज का नाम नहीं है, किसी आदमी या किसी एनिमल का नाम नहीं है, ये तो एक आइडिया का या एक कॉन्सेप्ट का कि भैया जब आप सो रहे हो तो आपको जो भी ऐसे इमेज विजुअलाइजेशंस आ रही हैं उनको अपन ने नामकरण कर दिया ड्रीम। कार, है कि नहीं? फिर ब्रह्मा जी खुद, ब्रह्मा जी की बनाई हुई सारी चीजों के नाम तो नाउन है ही, बट ब्रह्मा जी खुद पे एक नाम है कि भैया अपन बात कर रहे हैं एक भगवान की, किसकी? ब्रह्मा जी की। Are you getting my point? चलो रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट भी नाम है। अब आप बोलोगे सर रेस्टोरेंट के तो नाम होते हैं, अरे भैया वो भी नाउन है, ये भी नाउन है। रेस्टोरेंट जहां आप खाना खाने जाते हो बाहर, उसको अपन ने नामकरण क्या कर दिया? रेस्टोरेंट, तो it is also a noun. अब आप रेस्टोरेंट में बोलोगे कि कुछ भी नाम आप दे सकते हो रेस्टोरेंट का, ठीक है क्या, हल्दीराम आपने दे दिया, तो Haldiram is also a noun, तो restaurant is also a noun. किसी भी चीज का नाम हो, आइडिया का, एनिमल का, प्लेस का, थिंग का, ठीक है, उन सभी को अपन क्या बोलते हैं? नाउन, संज्ञा। बोलो चमक गया सबको, पक्का बच्चे लोग? चलो तो अब नाउन कितने टाइप्स के होते हैं, अपन को सारे टाइप्स के नाउन पढ़ने हैं, ठीक है, एक एक करके। तो प्रॉपर नाउन, ठीक है, कॉमन नाउन, कलेक्टिव नाउन, इनके बीच में क्या डिफरेंस है ये भी पढ़ेंगे। मटेरियल नाउन क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है, singular noun, plural noun, countable noun and uncountable noun, ये सारी चीजें अपन को पढ़नी है। बहुत इजी है, मतलब मैं बता दूंगा ना उसके बाद आप बोलोगे सर इतना इजी, इतना इजी, ठीक है। तो डरने की कोई बात नहीं है, जब हम हैं तो क्या गम है, ठीक है। अपन एक एक करके एक एक चीजों को समझेंगे। तो सबसे पहले आता है आपका प्रॉपर नाउन। प्रॉपर मतलब भैया अच्छे तरीके से, प्रॉपर अपन बोलते हैं ना भाई काम को अच्छे से करना, प्रॉपरली करना, मतलब आप नाम बता रहे हो और स्पेसिफिक बता रहे हो। जैसे मैंने आपको बोला था रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट, क्या ये स्पेसिफिक आपको पता चल रहा है कि किस रेस्टोरेंट की बात कर रहे हैं? नहीं, तो ये नाउन तो है रेस्टोरेंट, लेकिन ये प्रॉपर नहीं है। अब अगर मैं बोलूं हल्दीराम रेस्टोरेंट, हल्दीराम रेस्टोरेंट, तो अब ये आप स्पेसिफिक हो गए कि अच्छा रेस्टोरेंट की बात हो रहा है, कौन सी? हल्दीराम। तो हल्दीराम अगर मैं बोलूं तो Haldiram is a proper noun. बात चमकी, जो प्रॉपरली आप बता रहे हो कि स्पेसिफिक आइडेंटिटी जिसमें आप बता रहे हो, ठीक है। तो देखो डेफिनेशन क्या लिखी रहती है बुक में, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। चमक तो गया होगा, इतना इजी है प्रॉपर नाउन भैया। जैसे एक और एग्जांपल, जैसे मैं बोलूं टीचर, तो टीचर एक नाउन है, जो पढ़ाता है उसको नामकरण किया गया टीचर, तो teacher is also a noun, but proper नहीं है वो। आप किस टीचर की बात कर रहे हो नहीं पता चला, लेकिन अगर आप बोलोगे सौरभ सर, हाँ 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 सौरभ सर स्पेसिफिक आप किसकी बात कर रहे हो, यहाँ पर आप मेरी बात कर रहे हो, तो Saurabh sir is a proper noun, this is a proper noun and teacher is not a proper noun. क्या है मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी आप अपन को और भी बहुत सारे कैटेगरीज देखने हैं, ठीक है, कॉमन है, कलेक्टिव है, क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। नॉट प्रॉपर मतलब नॉट प्रॉपर नाउन कुछ नहीं होता, मैं आपको बताऊंगा आगे कि टीचर क्या है। Are you getting my point? देखो डेफिनेशन देख लेते हैं, ये डेफिनेशन क्या बोल रहा है। A proper noun refers to specific name, common name की बात नहीं कर रहा है, स्पेसिफिक नेम की बात कर रहा है, given to any person, place, thing और आइडिया। डन, चमक गया। व्हाट इज प्रॉपर नाउन? भैया स्पेसिफिकली किसी एक की बात कर रहे हो तो दैट इज प्रॉपर नाउन। और इसे कॉमन बॉय, क्या आप स्पेसिफिक बात कर रहे हो? नहीं, तो then it is not a proper noun. But वहीं पर आप बोल दो राहुल, यस, आप एक स्पेसिफिक पर्सन की बात कर रहे हो राहुल की, then it is a proper noun. Are you getting my point? तो प्रॉपर नाउन क्या है? जो इसमें आप स्पेसिफिक नेम आप दे रहे हो किसी भी आदमी, प्लेस, एनिमल और थिंग को, then it is known as proper noun. ज्ञान की बात क्या है कि भैया प्रॉपर नाउन स्टेटमेंट में कहीं पर भी आए, स्टार्टिंग में, लास्ट में, बीच में, आगे पीछे, कहीं पर भी आए बच्चा लोग, क्या करना है, उसको कैपिटल लेटर से स्टार्ट करना है। जैसे the name of my teacher is Saurabh Agarwal, ठीक है। जैसे अगर आप ये लिखते हो the name of my teacher is Saurabh Agarwal, अब देखो यहां पर टीचर भी एक नाउन है, ठीक है, लेकिन ये प्रॉपर नाउन नहीं है, तो इसलिए अपन ने टी को स्मॉल रखा। लेकिन सौरभ अग्रवाल <coughs> सॉरी सौरभ अग्रवाल आपका स्पेसिफिक प्रॉपर नाउन है, स्पेसिफिक नेम दिया ना आपने, तो प्रॉपर नाउन है। तो प्रॉपर नाउन कहीं पर क्या स्टेटमेंट, आपके स्टेटमेंट में, सेंटेंस में, लास्ट में, स्टार्टिंग में, बीच में, वो किस चीज से स्टार्ट होगा? कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा। ज्ञान की बात चमक गई फ्रॉम कृष्ण जी, ठीक है, कृष्ण जी से जो ज्ञान की बातें मिली है वो मैं आपको बता रहा हूं, ग्रहण कर लो एकदम अच्छे से। नाउ अब मैंने यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स लिखे हैं, यहाँ पर आपको बताना है कौन से प्रॉपर नाउन है और कौन से नहीं है। चमक गया बात? चलो तो करो, तुरंत पहले करो, स्क्रीन को पॉज करके अटेम्प्ट करना, उसके बाद फिर आप आगे बढ़ना।
चलो तो टीचर नहीं भैया स्पेसिफिक बात नहीं कर रहे then it is not a proper noun. Saurabh sir is a proper noun. State is not a proper noun. बहुत सारे स्टेट्स हैं, किस स्टेट की बात कर रहे हैं अपन को नहीं मालूम। MP Madhya Pradesh, yes specific, आपने स्पेसिफिक बात करी कि आप मध्य प्रदेश की बात कर रहे हो। Pen is not a proper noun, pen तो बहुत होते हैं। पार्कर पेन आपने फिक्स कर दिया, then it is a proper noun. नाम बता दिया ना प्रॉपर स्पेसिफिक, पार्कर, ये अपन को तो पार्कर पेन ही चाहिए, नहीं तो और उससे कम ऊपर तो अपन को चाहिए नहीं कुछ। प्लेयर, अब भैया बहुत सारे प्लेयर होते हैं, then it is not a proper noun. Sachin Tendulkar, हाँ भैया कौन से प्लेयर की बात कर रहे हो, द गॉड ऑफ क्रिकेट की बात कर रहे हैं, सचिन तेंदुलकर की बात कर रहे हैं, then it is a proper noun. Mobile बहुत होते हैं, it is not a proper noun. IPhone, अच्छा मोबाइल में भी किसकी बात कर रहे हैं, आईफोन की बात कर रहे हैं, आईफोन एप्पल के कंपनी की बात कर रहे हैं, then it is a proper noun. Game बहुत होते हैं, the game is not a proper noun. Cricket, हाँ गेम में कौन, cricket, then cricket is a proper noun. Subject is not a proper noun, कौन सा सब्जेक्ट, इंग्लिश, अगर इंग्लिश पढ़ रहे हैं भैया, then English is a proper noun. Day is not a proper noun. Tuesday, अच्छा कौन से दिन की बात कर रहे हैं, Tuesday, then it is a proper noun. PM, prime minister, no, again it is not a proper noun. Narendra Modi, अच्छा हाँ भैया अपन नरेंद्र मोदी की बात कर रहे हैं, तो it is a proper noun. I think एकदम क्लियर हो गया होगा, कितना इजी है ये बात चमक रही होगी आप सभी को कि what is proper noun. Are getting my point? चलो तो अब आज के लिए आपके लिए इतना ही। अपन प्रॉपर आज अपन ने क्या देखा, पार्ट्स ऑफ स्पीच, कौन कौन सी पार्ट्स ऑफ स्पीच होती है, उसमें से पहला चीज अपन ने टॉपिक उठाया नाउन। फिर नाउन क्या होता है अपन ने पढ़ा, नाउन के टाइप्स क्या होते हैं ये अपन ने पढ़ा, और नाउन के टाइप्स में अपन ने सबसे पहला पढ़ा प्रॉपर नाउन। ठीक है, तो ये बहुत छोटा सा है, पांच मिनट लगेगी आपको रिवाइज करने में, पांच मिनट भी नहीं लगेगी, दो मिनट लगेगी रिवाइज करने में। तो ये रिवाइज करके ही आप दूसरा लेक्चर देखना, ठीक है। तो फिर मिलेंगे सेकेंड लेक्चर में, तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो सौरभ सर की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।